प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। और आज हम लोग करने वाले हैं subject verb agreement, और वो भी बिना समय बर्बाद किए। इस चैनल की सबसे बड़ी खासियत यही है कि never we never believe in wasting time, क्योंकि समय बहुत कीमती है और बिना नौटंकी किए हुए काम की बात करें तो ज़्यादा बेहतर रहता है, क्योंकि आप या तो सेवन टू प्लस टू में पढ़ रहे होंगे या आप कोई प्रोफेशनल होंगे या करियर बेहतर बनाने के लिए ये वीडियो देख रहे होंगे। तो <clears throat> मेरे कहने का बस इतना सा मतलब है कि कभी भी समय अपना बर्बाद ना करें, नौटंकियों के चक्कर में ना पड़ें और केवल और केवल काम की वीडियो देखें, काम ख़त्म करें और सीखें। तो चलिए subject verb agreement we are doing part number three. इससे पहले भी दो पार्ट मैं बता चुका हूँ, जिसमें हर एक पार्ट में पांच पांच कंसेप्ट हैं, पांच पांच नियम हैं। आप उनको देखिए, लिखिए
And use the correct English spoken. चलिए मैं आपको बता दूं, हमारे चैनल पे हर एक जो ग्रामर टॉपिक है सभी की प्लेलिस्ट बनी हुई है। आपको सिंपली जो चीज़ पढ़ना है आप उसका नाम लिख दीजिए वहाँ पे गूगल सर्च में और premgyan लिख दीजिए। For example I have to study tense, तो मैं लिख दूंगा टेंसेज premgyan, टेंसेज premgyan आ जाएगा। मुझे रिपोर्टेड स्पीच पढ़ना है, मैं लिखूंगा रिपोर्टेड स्पीच premgyan आ जाएगा। मुझे पढ़ना है <clears throat> letters, letters to editor, letter to editor, मैं premgyan लेटर टू एडिटर लिखूंगा, चाहे लेटर टू एडिटर premgyan आ जाएगा। करके देख लीजिए। तो हम आज पढ़ने वाले हैं rule number eleven. Rule number eleven कहता है कि यदि हमें मान लीजिए मच, मोर, लेस, लिटिल, अगर इस प्रकार के वर्ड्स यूज करने पड़ रहे हैं किसी सेंटेंस में, तो जो वर्ब आएगा तो कौन सा वर्ब लेगा, that will take singular verb. Example के साथ समझते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने बोला much of my anxiety is over, तो मच के साथ क्या आ गया, इज आ गया। क्या आ गया, is. Little has been achieved, less of my time is, क्या आ गया, इज। समझ पा रहे हैं आप? तो जब भी इन वर्ड्स का कॉम्बिनेशन हो मच, लिटिल, लेस, तो जो वर्ब आएगा, मतलब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो वर्ब आएगा that will be singular. क्या आएगा, सिंगुलर। आगे बात समझ में, नेक्स्ट पे आ जाइए। फिर रूल नंबर ट्वेल्व क्या कहता है, concept number twelve says the majority of. किसी सेंटेंस में आपने लिखा the majority of, और the majority of का मतलब क्या होता है, नंबर से रिलेटेड, है ना। फॉर एग्जांपल पब्लिक बैठी हुई है और हमने कहा कि the majority of public, मतलब ज़्यादा जो पब्लिक है, इस साइड वाली ज़्यादा पब्लिक है, will say the majority of people, the majority of public.
टेक्स ये किस प्रकार का आएगा? Plural verb. Example के साथ देखते हैं। The majority of violations were of minor nature. जो वॉयलेशंस थे, जो हिंसाएं हुई थी ज़्यादा करके उसमें किस प्रकार की थी? They were of minor nature. तो यहाँ पे the majority of के साथ हमने वर्ब क्या लगाया है? प्लूरल, जैसा कि बताया गया है। It is being Sunday, आज संडे है। The majority of shops, shops बहुत सारे हैं, तो शॉप्स के साथ क्या आएगा? आर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? Are. The majority of violations were आ गया, the majority of shops are आ गया। नेक्स्ट रूल नंबर थर्टीन क्या कहता है, जरा देख लीजिए। Rule number thirteen says noun plural singular meaning. इसका मतलब क्या है कि नाउन हो गया प्लूरल और वर्ब क्या लेगा? Singular. When we use plural noun in form, जैसे कि देखने में तो वो क्या लगेंगे कि भाई ये प्लूरल है, देखने में जैसे मैंने लिख दिया कि भाई मैथ्स लिख दिया तो ये क्या लग रहा है आपको? प्लूरल है ये, बट होता क्या है? सिंगुलर। उसका मतलब क्या होता है? Singular. There are certain subjects, ठीक है, बहुत सारे ऐसे ब्रांचेज हैं पढ़ाई के, लर्निंग के, वेयर we write singular. वो होता तो सिंगुलर है बट it seems, जैसे पीछे एस लग गया तो वो क्या बन जाता है? प्लूरल, लेकिन वो होता क्या है? These all are singular. For example, mathematics is not a piece of cake for everyone. Mathematics है जो सभी के लिए आसान नहीं है। तो इसका मतलब क्या है? मैथमेटिक्स एक सब्जेक्ट है। For the timing we are using subject. तो अब सब्जेक्ट एक है तो एक के साथ क्या लगेगा? Is. Economics has gained a lot of attention modern days. लेकिन यहाँ पे आपको बताना है जो इकोनॉमिक्स है of the situation do और does not follow heavy investment. तो यहाँ पे आपको क्या बताना है, एक चीज बस आपको इशारा करके बता देता हूँ। यहाँ पे क्या इकोनॉमिकल फैक्ट्स की बात कर रहे हैं हम लोग, we are talking about economical facts. Now you have to tell कि यहाँ पे डू आएगा या डज आएगा। आप पहले तो इसको देखिए, इसको देखने से आपको ये मालूम चल जाना चाहिए कि सिंगुलर है कि प्लूरल है। Now you have to tell whether we have to use singular और whether we have to use plural. यहाँ पे क्या हो, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा जरूर। Next, name of some disease and sports. बहुत सारे ऐसे डिजीज हैं, बीमारियां हैं जो देखने में प्लूरल लगती हैं but they are singular. For example mumps, measles. तो mumps is a painful disease, ठीक है, ये एक डिजीज का नाम है, उसके पीछे एस लग गया तो is a painful disease. पीछे एस लग गया तो इसका मतलब प्लूरल थोड़ा ना होगा, it will remain singular only.
Name of some books, बहुत सारी बुक्स ऐसे हैं जिनके पीछे एस लगता है। For example, my experiment with truth is the title of Gandhi ji book, ठीक है। My experiment with truth is आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, is. The United States of America is a developed country, ठीक है ना। यू एस ए है जो कंट्रीज का संगठन संगठन है, ठीक है। There are many countries, there are many alliances of you can say states, countries, वो बनाता है यू एस ए। तो यू एस ए एक हो गया और उसमें बहुत सारी कंट्रीज हैं, बहुत सारे पार्ट्स हैं, और उन सभी को मिला के हमने क्या यूज किया है, is. Rule number thirteen says noun singular in form but plural in meaning. लगेंगे सिंगुलर लेकिन होगा प्लूरल। इसका मतलब क्या होगा, it will take plural verb. For example cattle, cattle means क्या हो गया, बहुत सारे पशु हैं, पूरा एक ग्रुप हो गया। पीपल क्या हो गया, again it is a group, but it seems there are many people, there are many cattle, there are many you can say animals, लेकिन है तो अकेला, है तो अकेला, एक पूरे ग्रुप को डिनोट कर रहा है। So the people were agitated against the police. Yes, it seems कि भाई ये पूरा ग्रुप है, एक है, लेकिन जब भी आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो हमेशा इसके साथ क्या लगाएंगे, प्लूरल लगाएंगे, या आप ध्यान रखेंगे। The people were agitated, तो जो ग्रुप है उस ग्रुप में हर एक पीपल परेशान है, सभी लोग दे वर एजिटेटेड। आई बात समझ में। The cattle are grazing in the field, तो cattle are grazing in the field, although it seems कि ये आ, आप क्या कह सकते हैं, कॉमन नाउन है, बहुत सारे हैं, लेकिन इसमें बहुत सारे को ही प्लूरल में लिखना है। Common noun take singular verb. जो कॉमन नाउन्स होते हैं, क्लास नाउन्स होते हैं, जो पूरा एक कॉमन सभी को दर्शाते हैं। फूड वॉज गुड, तो यहाँ पे क्या आ गया, वॉज, ठीक है। The entire old furniture has been in the house has been, furniture, बहुत सारे फर्नीचर थे, पूरे घर में फर्नीचर फर्नीचर ही हैं, तो उन सभी का एक ग्रुप बना के और उसको क्या कह दिया है, singular. Next rule number fifteen and the last rule, a pair of, जब आपको यूज करना है तो बड़ा बुद्धिमत्ता से यूज करना पड़ेगा, otherwise it can be wrong. A pair of shoe, a pair of trousers, scissors etcetera take singular. एक पूरा आप जूता खरीदने जाओगे तो पूरा जोड़ी ही खरीदोगे ना जूते की, आगे बात सुनो, तो इसीलिए आप पेयर, अब पेयर जब बन गया तो एक बन गया, एक जोड़ा बन गया। A pair of shoes is lie, एक जोड़ी लाई कर रही है। The pair of scissor is meant to cut only paper, तो जो सीजर का पेयर है, ठीक है ना, इज आ जाएगा। पेयर के साथ हमेशा क्या आएगा, सिंगुलर। बट बट हम प्लूरल भी यूज कर सकते हैं, कब, हम जब पेयर हटा देंगे, the pair हटा देंगे, हम सिंपली लिखेंगे my shoes. तो शूज है भाई दोनों जूते, are lying under the bed. These scissors are meant to cut my hair. समझ में आ गई बात? इसमें the pair आपने शुरू में हटा दिया, जैसे कि जब इसमें पढ़ रहे थे आप तो हर जगह क्या लिखा हुआ था, the pair a pair लिखा हुआ था कि नहीं, और इसमें आपने क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। ठीक है, समझ में आ गई बात? तो प्यारे बच्चों मुझे उम्मीद है समझ में आ गई है। तो अभी तक we have done with fifteen concepts of subject verb concord या subject verb agreement, और सारे अपने आप में दुरुस्त हैं, सारे बहुत आसान हैं। दस एक और रह गए हैं, will discuss in the next video. इसको जरूर देखिए, जरूर सीखिए, भविष्य में काम आएगा, और अभी आप कक्षाओं में पढ़ रहे हैं तो काम आएगा। इंग्लिश ग्रामर का सही इस्तेमाल करना जरूरी है। तो प्यारे बच्चों मुझे उम्मीद है आप लोग लगातार वीडियो देख रहे हैं, और देखने से ज़रूरी ये है कि सीख रहे हैं, और सीखने से भी ज़्यादा ज़रूरी है कि आप लिख रहे हैं, because written material हमेशा आपकी नोटबुक में रहेगा। Whenever you feel that there is some doubt, तो आप उसको देख सकते हैं, कभी भी फॉलो कर सकते हैं। समझ में आ गई बात? टिल then take care, खुश रहिए, खुशामदीद, इंग्लिश सीखिए और आगे बढ़िए, क्योंकि English open a way to boost your career growth. Thank you.